नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। आपके लिए बिहार सरकार की तरफ से फिर से एक बार Bihar Free Chhatrawas Yojana 2024 चलाया जा रहा है, जिसके लिए कि आवेदन शुरू भी हो चुका है। आप आवेदन कैसे करेंगे, साथ में कौन सब आवेदन कर पाएंगे, क्या डेट ऑफ बर्थ है, कौन-कौन कितने फी लगते हैं, क्या कैसे संपूर्ण जानकारी आपको हमारे इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो अगर आप Bihar Free Chhatrawas Yojana में भाग लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इस योजना के लिए आवेदन कर पाएंगे। आइए हम सीधा आपको लेकर चलते हैं नोटिफिकेशन जो कि ऑफिशियल जारी किया गया है और देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग के संचालित अन्य पिछड़ा वर्ग के कन्या आवासीय प्लस टू उच्च विद्यालयों में वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग के छात्राओं के निःशुल्क आवासन एवं शिक्षण हेतु सत्र 24 से 25 के लिए कक्षा 6 एवं कक्षा 9 में नामांकन हेतु संबंधित सूचना। ये जो है याद रखिए, ये परीक्षा जो है होना है नामांकन के लिए, जो कि निःशुल्क है। इस फॉर्म को भरने में किसी भी तरह की आवेदन शुल्क नहीं लगता है। आप इस फॉर्म को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भर सकते हैं। कैसे भरेंगे, कौन-कौन लोग भर सकते हैं, आइए हम संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। अगर आप इसके इच्छुक हैं तो ज़रूर आपको इस फॉर्म को भरना चाहिए, क्योंकि इसके फॉर्म भरने में किसी भी तरह की आवेदन शुल्क नहीं देनी होती है। और साथ में मैं बता दूं, इसका जो नामांकन की प्रक्रियाएं हैं, जितने भी इसके डिटेल्स हैं, इंपॉर्टेंट डेट वगैरह, वो यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। सबसे पहले आइए जानते हैं कि क्या नोटिफिकेशन में दिया गया है, उसके बाद आपको हम आगे की बात बताएंगे। अगर आप Bihar Free Chhatrawas Yojana 2024 में के लिए अगर आप इच्छुक हैं तो बिल्कुल आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। यहाँ पे दे रखा है बिहार के 11 जिलों में पूर्व से संचालित 12 अन्य पिछड़ा वर्ग एवं कन्या कन्या आवासीय प्लस टू उच्च विद्यालयों में वर्ग 6 में 480 तथा 27 जिलों में नए संचालित 27 अन्य पिछड़ा वर्ग एवं कन्या आवासीय प्लस टू उच्च विद्यालयों के वर्ग 6 में 1080 यानी कि 1080 रिक्त तथा वर्ग 9 में 10,000 यानी कि 1080 रिक्त के विरूप नामांकन से, से रिलेटेड ये जो है सूचना जारी किया गया है। पहले से 11 जिलों में ये चल रहा है, जिसमें कि जो है 12 अन्य पिछड़ा वर्ग एवं कल कन्या उत्थान प्लस के जो है लोग इसमें ऑलरेडी थे। अब 27 जिलों में फिर से नया संचालित किया जा रहा है, जिसमें कि जो है यहाँ पे क्लियरली बताया जा रहा है कक्षा 6 के लिए 1080 और कक्षा 9 के लिए 1080, यानी कुल मिला के जो है 2100 से प्लस छात्रा छात्रों का जो है इसमें नामांकन होना है।
इसकी जो नामांकन की प्रक्रिया के प्रक्रिया की तिथि है वो सबसे पहले समझिए, आवेदन पत्र जो है आपको भरने का तिथि जो है वो 15 जनवरी से शुरू हो चुका है, जो कि आवेदन आप 15 फरवरी 2024 तक कर सकते हैं, यानी कि 15 जनवरी से लेकर 15 जनवरी तक, 15 फरवरी तक इसकी फॉर्म फॉर्म भर सकते हैं। साथ में इसका जो एडमिट कार्ड आएगा वो सत्ताईस दो से लेके उनतीस दो के बीच आएगा, यानी कि 27 फरवरी के बीच से लेके 29 फरवरी के बीच यानी कि आ जाएगा। परीक्षा की तिथि जो है दो तीन यानी कि दो तीन दो हज़ार चौबीस को इसका एग्जाम होना है और यानी कि दो मार्च को। परीक्षा फल यानी कि इसका रिजल्ट जो आएगा वो ग्यारह मार्च को रिजल्ट भी आ जाएगा और नामांकन की जो प्रक्रियाएं शुरू हो जाएंगी वो तेरह तीन से लेके यानी तेरह मार्च से लेके तेईस मार्च तक शुरू हो जाएगा और कक्षा भी शुरू होगा यानी क्लास जो स्टार्ट हो जाएगा वो एक चार से शुरू हो जाएगा। तो ये तो थे कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स। अब यहाँ पे समझिएगा परीक्षा हेतु आवश्यक सूचना। सूचना क्या है, वर्ग में कक्षा सिक्स एवं कक्षा नौ में नामांकन से वस्तुनिष्ठ परीक्षा के आधार पर होगा। कुल सौ अंकों का वरिष्ठ प्रश्न में पत्र होंगे जो कि दो घंटे का होगा, यानी कि सौ क्वेश्चन होंगे, आपको दो घंटे में एग्जाम देना है, जिसमें हिंदी, इंग्लिश, अंग्रेजी, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान प्रत्येक विषयों में बीस बीस अंकों का प्रश्न पूछा जाएगा। यानी अंग्रेजी, हिंदी, इंग्लिश और जो है आपका विज्ञान और सोशल साइंस यानी एस सी से जो है आपका कुल मिला के बीस बीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नामांकन हेतु एक पाँच दो हज़ार चौबीस आयु सीमा वर्ग सिक्स के लिए और तेरह चौदह वर्ग एवं वर्ग कक्षा नाइन के लिए तेरह पंद्रह वर्ग होनी चाहिए। यानी कि अगर आपका ये गणना जो होगी आपकी उम्र की वो एक चार पाँच से, जिसमें कि कक्षा छः के लिए दस से तेरह साल होना चाहिए, और ये जो गणना होगी कक्षा नौ के लिए जिसमें कि तेरह से पंद्रह साल की उम्र होनी चाहिए। वर्ग नौ में चालीस से अधिक आवेदन प्राप्त होने पर परीक्षा आयोजन की जाएगी, यानी कि अगर कक्षा नौ में चालीस प्लस आवेदन गिरता है, आवेदन किया जाता है तो इसकी एग्जाम ली जाएगी। उसके बाद विवाहित पत्र में आवेदन पत्र हस्त हस्तलिखित या टंकित प्रति में अपने जिला के जिला पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण कार्यालय में जमा किया जाएगा। यानी कुल मिला के ये है, ये फॉर्म ऑफलाइन भरना है। वो फॉर्म ऑफलाइन कहाँ से भरना है, आवेदन आप अपने जिला से भी प्राप्त कर सकते हैं, अन्यथा ये जो देख रहे हैं फॉर्मेट इसके इसके माध्यम से भी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे और इसको कहाँ जमा करना है वो भी बताते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और मेंशन किया गया है, प्रवेश परीक्षा हेतु प्रवेश पत्र संबंधित जिला के जिला पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग कल्याण कार्यालय से संबंधित अवधि से प्राप्त किया जाएगा। यानी इसके ऑफिस से जहाँ फॉर्म जमा होगा वहीं से आप इसका जो है आप इसका एडमिट कार्ड भी ले पाएंगे। साथ में आवेदिका का माता पिता का अभिभावक की वार्षिक आय तीन लाख से तक होना चाहिए, नहीं उससे कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये रहा फॉर्म का फॉर्मेट। याद रहे इस फॉर्म को अगर आप लेना चाहते हैं तो हमारे Teligram Group, हमारे WhatsApp ग्रुप में ये डाला हुआ है, जाके जुड़ जाएं। अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। ये फॉर्म का फॉर्मेट है जहां पे लिखा हुआ है पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा संचालित अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय प्लस टू उच्च विद्यालयों में नामांकन हेतु आवेदन पत्र।
आवेदक का नाम यहाँ डालना है। इसको आप इस फॉर्म को प्रिंट आउट लेकर आप इसको टाइप करवा के भी लिख सकते हैं या फिर खुद से भी आप इसको कलम से लिखकर इसको जमा कर सकते हैं। इस दोनों फॉर्म को भरना है। ये जो है आवेदन पत्र है और ये एडमिट कार्ड का फॉर्म है। इस फॉर्म को भरने के बाद आपको जो जमा करना है वो क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या लेके जमा करना है। तो ये यहाँ पे देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट जमा करना है वो ये यहाँ पे दिया हुआ है। साथ में ये आवेदन आपको जो जमा करना है आपको कार्यालय अपने ऑफिस पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो कार्यालय विभाग है वहाँ जाके इसको आप जमा कर देंगे। याद रहे जिस समय आप फॉर्म को जमा करेंगे उस समय आपको एक पर्ची दी जाएगी जिसमें कि आवेदक का पूरा नाम पता होगा, आवेदन संख्या होगा, साथ में कार्यालय का नाम लिखा होगा। तो याद रहे ऐसा नहीं कि आप फॉर्म जाके जमा कर दिए, किसी भी तरह का आप जो है रिसीविंग नहीं लेते हैं तो उस केस में कुछ भी तरह का दिक्कत हो सकता है। इसी कारण जब भी फॉर्म को भरेंगे जाके जमा करेंगे अपने डिस्ट्रिक्ट में तो इसका एक आपको प्राप्ति रसीद मिलेगा, उसको जाके आपको दे देना है। अब देखिए यहाँ पे आवेदक को आवेदक का नाम डालना है, उसके बाद उसके पिता का नाम डालना है पूरा, साथ में आपको वर्ष, माह, तिथि यानी कि आपको डेट ऑफ बर्थ जानना है, राष्ट्रीयता क्या है, कोटि क्या है, साथ में अभिभावक का पूरा पता डालना है, नामांकन आप किसके लिए आवेदन कर रहे हैं, कक्षा छः के लिए कक्षा नौ के लिए, वो देख लेंगे। यहाँ पे आवासीय विद्यालय के क्रमानुसार नाम जहां आवेदिका का प्राथमिकता के आधार पर नामांकन चाहती हैं, तो आपको तीन ऑप्शन मिले हैं, आप कहां कहां ऑप्शन लेना चाहते हैं प्रीफरेंस देख लेंगे, साथ में कौन सा जिला है यानी कि यहाँ पे आपको डालना है अपना विद्यालय का नाम, कौन कौन से विद्यालय में आप लेना चाहते हैं जिसको आप प्रीफरेंस बोलते हैं, डिस्ट्रिक्ट का नाम और यहाँ पे जो है प्रमंडल का नाम बोला जा रहा है। साथ में यहाँ पे आपको आपके शरीर पर किसी भी तरह का निशान है तो ये यहाँ पे आपको डालना है, लिख देना है और यहाँ पे आपको अपना आवेदन संख्या डालना है। घोषणा पत्र के आधार पर आवेदिका का हस्ताक्षर चाहिए, यहाँ पे क्लियरली आपको अपना सिग्नेचर करना होगा। साथ में आपको यहाँ पे आपके पिता या माता का हस्ताक्षर चाहिए। साथ में क्या क्या जमा करना है, देखिए अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत जाति आय प्रमाण पत्र, शैक्षणिक योग्यता सभी संबंधित यहाँ पे देखता है, देखते हैं लिखा हुआ है। अभिभावक के द्वारा प्रति तीन फोटोग्राफ की अभिप्रमाणित प्रति एवं आवासीय प्रमाण पत्र जमा, जन्म एवं आवासीय संबंधित शपथ पत्र, इस प्रकार का आवेदन आपको जाके जमा करना है। उस इसी के लिए आप आवेदन करेंगे तब आपका जो है हो पाएगा। याद रहे ये प्रॉपर रूप से सिर्फ लड़कियों के लिए होता है, ना कि लड़कों के लिए। आमतौर पे जैसा यहाँ बताया जा रहा है कि ये जो है प्रॉपर लड़की के लिए है। अगर आप लड़का हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। क्लियरली तौर पर ये आवेदिका जो है ये समझ आइए लड़कियों के लिए है, क्लियरली है। और ये चीज़ मेंशन किया गया है इसके अंदर कि यहाँ पे जब आप पढ़ेंगे तो देखने को मिलता है पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग के कन्या कल्याण विभाग द्वारा संचालित अन्य पिछड़ा वर्ग एवं कन्या आवासीय प्लस टू उच्च विद्यालयों में नामांकन हेतु परीक्षा। तो यानी कुल मिला के ये है कि ये जो है लड़कियों के लिए है। अगर आप इसमें छात्रा फ्री छात्रावास का लुत्फ़ उठाना चाहते हैं जिसमें कि आपको हर एक चीज़ जो है फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा, तो इसके लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं हमारा यह अपडेट, हमारा यह जानकारी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए बने रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।